हलो फ्रेंज देख रहे हैं आप नेक्ष्ट और आई न्यूज स्वागत है इस वक्त आप सभी का ट्रेंडिंग स्पेशल हमारे शो में बॉलिवर्ड अपदेट ट्रेंडिंग स्पेशल इसकास प्रोग्राम में हम बात करने वाले हैं इस वक्त की आई सबसे बड़ी खबर के बारे में पूजा डदलानी पहली बार कोशनिंग का सामना करती नजर नहीं आई जिसके बार पहले तो तब्यत का हवाला देते वें एंसीबी ऑफिस नहीं पहुँच कर एसाइटी के जाच के बीच परिश्यानी खड़ी पर कर बैटी फूजा डदलानी जिनके साल केपी गोउसावी के फुटेज की चरचा हुई NCB ने वो footage खंकाल डाला है बताया जा रहा है कि RN Khan के drug मामले में RN Khan जो drug मामले में गिरफतार हुए जेल की चक्कर उन्होंने काटे आरतर रोड जेल में 25 दिन गुजारे और फिर 5 बार बेल जेक्ट होने के बाद छटी बार उन्हें बेल मिला है वो बेल आसानी से नहीं मिला ना सिर्फ मुकल रातगी 47 मानशिंदे उनके लिए दिन राते कर बैठे लेकिन पैसे मामले में रैमजन्स मामले में आरोप तामाम बड़े हैं शारू की मुसीबत है और पुझा रदलानी ने वाकई में अगर पैसे की डील की थी 50 लाग की डील के पी गुसावी के साथ तो मुसीबत खान परिवार के लिए बड़ी इस बार हो सकती है आरन के फ्यूचर पर इसका गहरा असर बढ़ सकता है और सब के बीच प्रभाकर सेल्स पॉट किये गए है जी हां प्रभाकर सेल्स पॉट किये गए है फिल्म इंडस्ट्री बहुत बड़ा जटका अलग चुकी है फिल्म इंडस्ट्री को क्योंकि प्रभाकर सेल वो शक्स है जिनका खुले तोर पर कहना है कि समीरवान खेड़े केपी गोसावी सैम डिसूजा ये सब मिले हुए थे रैमजन्स का मामला जो पहले 25 करोड का मामला सामने आया फिर 50 लग का मामला सामने आया है इसमें केपी गुसावी ने पुजा रड़लानी से पैसे लिए आरन को जेल से चुडाने के लिए आरन को ड्रग मामने से बाहर करने के लिए रैमजन्स की बात हुई थी यानि की पैसो की डील की बात हुई थी इस तरह के आरोप प्रभाकर सेल के हैं प्रभाकर सेल को अब SIT जो है समन करने के बाद पूश्टाश के लिए लेकर आ चुकी है तो क्या समीर की मुझीबत और बढ़ने वाली है कि आरियन खान मामने में शारुक ने पैसे वाकर दिये हैं ये सावित कर पाएंगे प्रभाकर सेल अपने स्टेटमेंट से उसे बत बहुत बड़ी है और खान परिवार की नींदे उड़ गई है प्रभाकर के सामने आने के बाद एक बार पर से SIT की जाच में क्या बतलाव होगा ये वक्त बताएगा फिलाल आपकी क्या रहा है इस खास प्रोग्राम के स्पेशल आपिसोड के इस रिपोर्ट के जर आप